Then guys कैसे हो आप लोग? तो उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं व्यंजनों का वर्गीकरण व उसके उच्चारण स्थान। इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में बनते हैं, जैसे कि आप लोगों का यूपीएसआई का एग्जाम हुआ, यूपी ट्रिपल एस का कोई भी एग्जाम हुआ, यूपी पीसीएस का एग्जाम हुआ, जिसमें हिंदी सेक्शन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसमें इस टॉपिक से भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन बनते हैं, जैसे कि कोई व्यंजन वर्ण आप लोगों को दे देगा, जैसे क हुआ, अच्छा हुआ, कोई भी व्यंजन वर्ण दे देगा और पूछ लेगा कि इसका उच्चारण स्थान क्या है। तो चार ऑप्शन दे देगा, कंठ, तालव्य, मूर्धन्य, दंत या ओष्ठ्य, ठीक है, ऐसे ऑप्शन में दे देगा। आप लोगों को चूज करना रहेगा कि इसका उच्चारण स्थान कौन सा है। तो आप लोगों को ये चीज़ आप लोगों के माइंड में नहीं रहता है, तो इसलिए आप लोग गलती करके चले आते हो। तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक वीडियो बना दिया जाए ताकि आप लोगों को ये चीज़ आसानी से याद हो जाए और आप लोग एग्जाम में अच्छा करो, ठीक है। तो इसलिए मैंने इस वीडियो को बनाया है, ठीक है। तो चलिए एक एक करके देख लेते हैं कि जो कंठ्य होते हैं उसमें कौन कौन से व्यंजन वर्ण आते हैं, तालव्य जो होते हैं उसमें कौन कौन से व्यंजन वर्ण आते हैं। इसको क्रम से हम लोग एक ट्रिक की सहायता से याद करेंगे। तो पहले जो क वर्ग, यहाँ पर आप लोग देख लीजिए, यहाँ पर जो पहला है आप लोगों का ये वाला कंठ है, ठीक है। कंठ वर्ण में जो आप लोगों का उच्चारण स्थान है वो किस किस व्यंजन वर्ण का उच्चारण स्थान है कंठ से, ठीक है। तो यहाँ पर जो पहला आप लोग देख पा रहे होगे क वर्ग का, क ख ग घ और अंगा, ठीक है। ये जो पांच हैं, क ख ग घ अंगा, ये कंठ है, इसका जो उच्चारण स्थान है ये कंठ है, ठीक है। मतलब कि ये चीज़ कंठ से निकलती है, मतलब गले से, अंदर से, कंठ से निकलती है ये चीज़। आप लोग क ख ग घ बोल के देख लीजिए, आप लोगों का, आप लोगों को पता चल जाएगा कि ये जो व्यंजन वर्ण है ये आप लोगों के अंदर से, मतलब कि गले से, जो गले में कंठ है वहाँ से निकलती है, क ख ग घ अंगा, ठीक है। तो कंठ आप लोग बोल के आप लोग इसको चेक कर सकते हो, कंठ, ठीक है। तो कंठ में कौन कौन सा आ गया, क वर्ग के जितने भी हैं, जैसे कि क हुआ, ख हुआ, ग हुआ, ग हुआ, घ हुआ, ठीक है, अंगा हुआ, ये सारे कंठ वर्ण हो गए, ओके। उसके बाद से तालव्य हम लोग देख लेते हैं। तो तालव्य किसको बोलते हैं? तालव्य उसको बोलते हैं जैसे कि मुंह के भीतर का, मतलब मुंह के भीतर, मतलब छत का जो मुंह के भीतर जो छत होता है ऊपर वाला हिस्सा, ठीक है, उसका पिछला भाग, ठीक है, उसको बोलते हैं तालव्य, ठीक है। तो वहां से कौन सा वर्ड निकलता है, तो ये इस क्वेश्चन में ये बोला है, ठीक है। दूसरा तालव्य, तालव्य में कौन कौन से वर्ड आते हैं उसको देख लेते हैं। तो आप लोगों का च आता है, छ आता है, ज, और ज के नीचे ये जो आप लोगों का बिंदी लगा है ये भी आप लोगों का आता है, उसके बाद से झ आता है, फिर इया आता है, ठीक है। तो आप लोग इसको चेक कर सकते हो, च बोल के, छ बोल के, ज बोल के, झ बोल के और इया बोल के। आप लोग बोलिए च छ ज झ इया। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होगे जो जीभ है वो ऊपर की तरफ, मतलब ऊपर जो छत है उसके पीछे वाले हिस्से पर टच हो रहा है, ठीक है, इस वर्ड को बोलने में। तो यहाँ पर च वर्ग के जितने भी वर्ड हैं, च छ ज झ इया, ये तालव्य हो गए, ठीक है।
उसके बाद से मूर्धन्य मूर्धन्य हम लोग देखते हैं तो मूर्धन्य किसको बोलते हैं? तो मूर्धन्य उसको बोलते हैं जैसे मुंह के भीतर की छत का अगला भाग, ठीक है। जैसे मुंह का जो छत है, पहले हमने देखा तालव्य मतलब कि पिछला भाग छत का, अब देखेंगे छत का अगला भाग मतलब जो मुंह है उसके छत का अगला भाग में टच होके, जीभ टच होके ये वर्ण निकालता है, जैसे कि मूर्धन्य उसको बोलते हैं। ओके, तो मूर्धन्य किसको बोलते हैं? जो मुँह के अंदर का जो छत है उसका अगला भाग, उसको मूर्धन्य बोलते हैं। तो उसका कौन कौन सा वर्ण आ जाएगा, जैसे कि आप लोगों का टा हुआ, ठा हुआ, ड, ये ड हुआ, ढ हुआ और अड़ा हुआ, ठीक है। ये सारे आप लोगों के मूर्धन्य वर्ण हो जाएंगे, ठीक है। ट, ठ, ड, ढ, अड़ा, मतलब कि ट वर्ग के जितने भी वर्ण हैं आप लोगों के वो मूर्धन्य में आ जाएंगे, ठीक है। आप लोग बोल के देख लीजिए, ट, ठ, ड, ढ, अड़ा, ठीक है। तो इसमें आप लोग देख पा रहे होंगे जो जीभ है उसका टिप पोर्शन, ठीक है, आप लोगों के मुंह के छत का अगला भाग जो है उस पर टच हो रहा है, तब ट, ठ, ड, ढ, अ का उच्चारण हम लोग कर पा रहे हैं, ठीक है। तो ये सारे मूर्धन्य हो गए। ओके, इसके बाद से आप लोगों का ये है जो चौथा है वो दंत्य है, ठीक है। तो दंत्य वर्ण कौन कौन से होते हैं, तो वो होते हैं आप लोगों के त, थ, द, ध और न, मतलब कि त वर्ग के जितने भी वर्ण आप लोगों के होते हैं त, थ, द, ध, न, ये सारे दंत्य दंत्य व्यंजन है, ठीक है, दंत्य व्यंजन है। मतलब कि आप लोग इसको बोल के देख लीजिए, त, थ, द, ध, न, ठीक है। आप लोगों का जो जीभ है वो आप लोगों के दांत के पिछले वाले हिस्से पर टच हो रही है, तो इसको दंत्य वर्ण बोलते हैं, त, थ, द, ध, न को। ओके, उसके बाद से हम लोग देखेंगे ये जो आप लोगों का पांचवा है, ठीक है, आप लोगों का जो ये पांचवा है ये है ओष्ठ्य, मतलब कि होंठ, होंठ आपस में टच होते हैं इस वर्ड को बोलने में। जैसे कि आप लोगों का जितने भी प वर्ग के आप लोगों के वर्ण हैं, जैसे कि प, फ, ब, भ, म, ठीक है, ये सारे आप लोगों के ओष्ठ्य वर्ण हैं, ठीक है, ओष्ठ्य वर्ण आप लोग इसको बोल के चेक कर सकते हो, प, फ, ब, भ, म, आप लोग बोलिए इसको, तो आप लोगों का जो जो दोनों होंठ है वो टच हो रहा है, तब ये जो वर्ड है इसका उच्चारण आप लोग सही से कर पा रहे हो, ठीक है। अगर होंठ नहीं टच होता तो इसको आप बोल ही नहीं पाते, ठीक है, प, फ, ब, भ, म को। तो यहाँ पर ओष्ठ वर्ण क्या हो गए, प, फ, ब, भ, म, ओके। तो यहाँ तक मैंने बात कर ली, जैसे कि कंठ, क, ख, ग, घ, अंगा, उसके बाद तालव्य मतलब कि मुंह के छत का पिछला भाग, ठीक है, वहाँ जीभ का पिछला भाग टच होता है, जैसे च, छ, ज, झ, इया, ठीक है। उसके बाद से मूर्धन्य मतलब कि आप लोगों का मुंह के छत का अगला भाग, ठीक है, तो ट, ठ, ड, ढ, अ, वहाँ पर जीभ टच होके ये शब्द, ये जो वर्ण है इनका उच्चारण हो पा रहा है, ठीक है। उसके बाद से आता है दंत्य, तो दंत्य में हमने देखा त, थ, द, ध, न, ओके। उसके बाद से हमने देखा ओष्ठ्य मतलब कि होंठ आपस में टच हो रहे हैं, तो यहाँ पर प, फ, ब, म, भ, म का उच्चारण हो रहा है। उसके बाद से एक चीज़ और हम लोग देखेंगे, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होगे ये वाला, ठीक है, अंगा, इया, अड़ा, न और म, ये सारे नासिक के वर्ण होते हैं, ठीक है। इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, अंगा, इया, अड़ा, ना और म, ये सारे, इन सारे जो वर्ड हैं, इन सारे वर्ड को हम लोग नासिक के वर्ड भी बोलते हैं। जैसे कि एग्जाम में अगर पूछ ले नासिक के वर्ड कौन कौन से होते हैं, तो इनमें से कोई भी वर्ड अगर दिया है तो उस पर आप लोग टिक करके आगे बढ़ोगे, वही आप लोगों का सही हो जाएगा, ठीक है। तो इया और अड़ा, ठीक है, अंग, न, म, ये सारे नासिक के वर्ड हो जाएंगे। उसके बाद से यहाँ पर जो नेक्स्ट है आप लोगों का देख लेते हैं अंतस्थ व्यंजन। जो अंतस्थ व्यंजन है य, र, ल, व, ठीक है, आप लोगों को पता होगा जो अंतस्थ व्यंजन होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, य, र, ल, व, ओके। उसके बाद से ऊष्म संघर्षी व्यंजन किसको बोलते हैं, बड़ा सा और ये खटकोड़ वाला सा और छोटा सा और ह, इन सबको हम लोग ऊष्म संघर्षी व्यंजन बोलते हैं, ठीक है। अब बात आती है दोस्तों ये जो य और स है, जो ये यहाँ पर क्रम से देखते हैं, जो ये आप लोगों का य और स है, ठीक है, य और स, इनको हम तालु वर्ण भी बोलते हैं क्योंकि ये तालु से निकलता है, ठीक है। तो य स क्या हो जाएगा, तालु। उसके अलावा ये र और ये मूर्धन्यसा जो षटकोण वाला सा है, ठीक है, ये मूर्धा हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद से ल और स, ये दंत या, या वत्सर्य हो जाएगा, ठीक है। और ये जो व वाला है, ये व, ये दंतोष्ठ हो जाएगा, मतलब कि दांत से टच होकर ये व निकलता है। जैसे व बोलिए आप, व मतलब ऊपर का दांत और नीचे वाला होंठ टच होके ये व निकल रहा है, ठीक है। तो ये दंतोष्ठ हो जाएगा, मतलब दंतोष्ठ मतलब दांत और ओष्ठ, ओठ दोनों मिलकर ये व का उच्चारण कर रहे हैं, ठीक है। और ह, ये आप लोगों का कंठ से निकलता है, ठीक है, स्वर यंत्र मुखी है ये, ठीक है, ह, तो ह कंठ से निकलता है, तो ये कंठ वर्ण हो जाएगा। जैसे ह बोलिए ह, ठीक है, तो यहाँ पर कंठ से निकल रहा है, तो ये ह आप लोगों का कंठ वर्ण हो जाएगा, मीन्स स्वर यंत्रमुखी वर्ण हो जाएगा, ओके। उसके बाद से आता है संयुक्त व्यंजन। तो संयुक्त व्यंजन कौन कौन से होते हैं उसको देख लेते हैं। तो संयुक्त व्यंजन में आते हैं दोस्तों आप लोगों का छ, त्र, ज्ञ और श्र, ये संयुक्त व्यंजन होते हैं। जो छ होता है ये क के नीचे हलंत प्लस खटकोड़ वाला स से मिलकर बना होता है, और त्र जो होता है वो त के नीचे हलंत और प्लस र से मिलकर बना होता है, और ज्ञ जो होता है अज्ञा, ज्ञानी वाला अज्ञा, वो ज के नीचे हलंत प्लस इया से मिलकर बना होता है, ओके। उसके बाद से ये जो स्र है आप लोगों का, जो स्र है ये आप लोगों का बड़ा सा उसके नीचे हलंत प्लस र इससे मिलकर बना होता है, ओके। तो इस चीज़ को भी ध्यान में रखिएगा, इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछते हैं एग्जाम में, ठीक है। उसके बाद से एक चीज़ और यहाँ पर है, जैसे कि उच्छिप्त। उच्छिप्त में क्या कौन से वर्ड आते हैं, उच्छिप्त वर्ड कौन कौन से होते हैं, वो होते हैं ड, ढ, ठीक है, ये ड, ढ, ये जो है अड़ा और ढ, ठीक है, ये उच्छिप्त वर्ण होते हैं। इनका जो उच्चारण होता है दोस्तों, इनका जो उच्चारण होता है जीभ ऊपर उठकर झटके के साथ नीचे आता है, ठीक है। आप लोग बोल के देखिए, अड़ा ढ, अड़ा ढ, ठीक है। आप लोग, आप लोगों का जो जीभ है वो ऊपर टच होके नीचे झटके से आ रहा है, ठीक है। तो ये आप लोगों का उच्छिप्त वर्ण हो गया, ड अड़ा ढ, अड़ा ढ, ठीक। तो ये आप लोगों का उच्छिप्त वर्ण हो गया, ओके। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आई होंगी। तो आप लोग इस चीज़ को अपने दिमाग में रखिएगा। ठीक इसी तरीके से कोई भी अगर वर्ण, व्यंजन वर्ण आता है और पूछ लेता है कि ये किस, इसका उच्चारण स्थान क्या है, तो आप लोग इसको आसानी से इस ट्रिक की सहायता से आप लोग बता दीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर मैंने बताया ये वाला, जैसे यह पूछ ली, ये यह का उच्चारण स्थान क्या है तो आप लोगों का तालु होगा। तो अंतस्थ और उष्म संघर्षी आप लोग लिख लीजिए यहाँ पर, ठीक है, नीचे। और य और स ये जो है ये तालु हो जाएगा, र और स मूर्धा, ठीक है, ल और स लाइन से देख लीजिए, तालु मूर्धा दंत वर्ष, ठीक है, तालु पहले तालु आता है, फिर मूर्धा आता है, फिर दंत आता है ना, उसके बाद से इन दोनों को मिला दीजिएगा तो दंतोष्ठ हो जाएगा, तो वह हो जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को क्रम से आप लोग याद कर लीजिएगा, ओके। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ओके। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।